नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं लाइव हिंदुस्तान और इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आई है। मुंबई से हैदराबाद जा रहा निजी हेलीकॉप्टर पुणे में क्रैश हो गया है। अब तक आई खबरों के मुताबिक इस हेलीकॉप्टर में कुल चार यात्री सवार थे। मिली जानकारी के अनुसार Helicopter Crash पुणे जिले के पौड़ गांव में हुआ। हेलीकॉप्टर ग्लोबल वेस्ट्रा नाम की एक निजी विमानन कंपनी का बताया जा रहा है। महाराष्ट्र के पुणे में भारी बारिश के बीच एक निजी कंपनी का हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। अब तक आई खबरों के मुताबिक निजी हेलीकॉप्टर मुंबई से हैदराबाद जा रहा था, जो पुणे में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। हेलीकॉप्टर में कुल चार यात्री सवार थे। घटना से जुड़ी कई तस्वीरें और वीडियोज अब वायरल हो रहे हैं। एक वीडियो में देखा जा सकता है कि कैसे हेलीकॉप्टर हवा में लहरा रहा है और फिर अचानक तेज आवाज के साथ जमीन से टकरा जाता है। बता दें, हादसे पर पुणे के पुलिस अधीक्षक पंकज देशमुख ने बताया कि हेलीकॉप्टर का नाम A W one three nine है और ये ग्लोबल वेस्ट्रा कंपनी का है। हेलीकॉप्टर मुंबई के जुहू से हैदराबाद की ओर उड़ान भर रहा था और पुणे के पास ये हादसे का शिकार हो गया। इस हादसे में चार लोग घायल हुए हैं, जिनमें सभी की हालत स्थिर बताई जा रही है। उन्हें नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। उनका इलाज अभी जारी है। घायलों की पहचान कैप्टन आनंद, दीप भाटिया, अमरदीप सिंह और एस पी राम के रूप में हुई है। आशंका जताई जा रही है कि हेलीकॉप्टर तकनीकी खराबी की वजह से क्रैश हुआ। हादसे के पीछे भारी बारिश को भी एक वजह माना जा रहा है।